36 गड़ के धमतरी से खबर है जहां कुरुत पुलिस ने नशीली दवाओ की बिक्री और अवेश शराब को लेकर कारवाई की वहीं पुलिस ने भारी मात्वा में नशीली दवाई और शराब के साथ दो नाबालिक सहित पार चारोपियों को गिरफताद किया बताया जा रहा है कि पुलिस को मुखबीर से सूशना मिली थी कि कुरुत में गार्डन के पास एक युवक नशीली दवाई बेच रहा है सूशना पर पुलिस मौके पर पहुची और घेरा बंदी कर नशीली टाबलेट बेच रहे युवक को पकड़ा जिनके पास से 211 नशीली दवाई का टाबलेट और नगदी रकम करीब 4500 रुपे बरामत की गई पुलिस ने आरोपी परमेश्वर धीमर के खलाफ नार्कोटिक्स आक्ट के तहत का रवाई की है इसी तरह पुलिस ने 189 पऊवा देशी शराब के साथ दीपक जीमर लक्षमन दो सहीद दो नाबाली को गरफतार किया पुलिस ने दोनों मामलों में सभी आरोपियों को जेल भेज दिया है धमतरी से वेभव चौधवी की रिपोर्ट उसमें कुल 211 नग टेबिट जब किया गया और आरोपी इसमें है पर्मिश्वर धीमर और उसी प्रकार से 34 दो की करवाई की गई जिसमें से आरोपी है दिपक धीमर और लचमर्दू और दो विदिस संगर सरत बालाते जिनके कबजे से पुर हमें 189 नग प्वाटर जब किये हैं पुलिस अदिक्षर मौदय का सुभू सरी आदेश राह संपूर्ण जिले में कि किसी प्रकार का भी किसी प्रकार का मादक पदार्त या जुवा सक्ता का कोई भी खेल छेत्र में जाली ना रहे जिस पर से समस्त थाना चेत्र और पुरुत थाना चेत्र में विजेश निगार रखकर कि कावाई की जाएगे